हेलो दोस्तों, S.k electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों Microtek का ई बी सात सौ मेरे पास inverter repair होने के लिए है, जो कि बारह वोल्ट का है और आधा किलो वाट में है। तो ये दोस्तों inverter में चल तो रहा है, लेकिन दोस्तों ना ही ये inverter में आउटपुट दे रहा, ना ही दोस्तों ये मेन में आउटपुट दे रहा, जबकि इसके सब फ्यूज़ ओके हैं, सब वायर ओके है, सभी कुछ फिजिकली हर एक चीज़ ठीक लग रही है, लेकिन बोर्ड में कुछ मशक्क़त लग रही है इसके अंदर। तो देखेंगे वो क्या दिक्कत है। तो पहले मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ ये कि दो सौ बीस वोल्ट यहाँ पे हर एक बोर्ड में प्रेजेंट है। तो मल्टी यहाँ पे जो है अपने ये Microtek inverter जो हमने कनेक्ट कर रखा है, लेकिन आउटपुट में कोई भी यहाँ पे देखिए फेज नहीं दे रहा है, सीधा हाथ की तरफ फेज होता है, याद रखना। तो हमने बंद कर दिया, यहाँ से बंद कर देते हैं। चलिए देखते हैं बोर्ड में क्या है। तो बोर्ड में आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो mosfet है, एक चैनल के यहाँ पे mosfet फटे हुए हैं, ये देख सकते हो। एक चैनल के यहाँ पे पॉजिटिव वाले जो वायर है उसके सारे mosfet फटे हुए हैं, तीन mosfet छूट रहे हैं बस। बीच में कैपेसिटर भी फटे हुए हैं, देख सकते हो। एक कैपेसिटर गायब भी हुआ हुआ है, दो फूले हुए हैं, और साइड में भी इसके mosfet फटे हुए हैं। तो देखेंगे दोस्तों mosfet किस वजह से फटते हैं ये बताएंगे, आपको कौन से नंबर का लगाना है ये बताएंगे, mosfet लगाने से पहले क्या सावधानी रखनी चाहिए वे बताएंगे, और जब आप ये mosfet लगा रहे हो तो किस किस बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि बाद में mosfet ना फटे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जो चैनल पे नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ है, सब्सक्राइब लिखा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर लेना, अपने दोस्तों में शेयर करना, ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक भी कर लेना जिससे आपको हर एक वीडियो मिलती रहे। तो ये ड्रेन वायर और हमने पॉजिटिव वायर हमने यहाँ से हटा दिए हैं, ये देख सकते हो। सारे सभी वायर हटा लेने हैं जब भी जितनी ये हीट सिंक वगैरह और जितने कनेक्टर हैं सभी ये कनेक्टर वगैरह निकाल करके बोर्ड को अच्छे से निकाल करके रिपेयर करें, जिससे काम करने में आसानी हो, कोई दिक्कत ना आए। पूरा आपको ट्यूटोरियल समझाएंगे, समझ के जाना, मज़ा आ जाने वाला है वीडियो में। तो दोस्तों देखिए अब यहाँ पे हमें सारे बोर्ड को बिल्कुल फ्री कर लिया है, बिल्कुल अलग, एकदम अलग हो चुका है बोर्ड, ठीक है जी। अब ये बोर्ड बिल्कुल अलग हो गया। सबसे पहले तो इसमें जो फिजिकली चीज़ें लग रही हैं वो हमें निकाल लेनी है, सभी चीज़ फिजिकली चीज़ें जो जो ख़राब हैं। तो देख सकते हो ये बीच वाले कैपेसिटर सब तीनों के तीनों फटे हुए हैं। ये बारह वोल्ट के पैरेलल में लगे होते हैं, यानी कि प्लस पे प्लस माइनस के माइनस, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, जले हुए हैं। सबसे पहले यहाँ पे थोड़ा साफ़ कर लेते हैं, जितना भी जिनसे गंदगी वंदगी है साफ़ कर लिया। उसके बाद में ये जो mosfet लगे हुए हैं, ये जो जले हुए mosfet हैं, इनको हम निकाल लेते हैं। देखिए mosfet दोस्तों आजकल के जितने भी inverter आए ना उन पे एन चैनल mosfet आता है। एन चैनल में वही ओरिजिनल पी पचपन, Z forty four N, P S C, ये ज़्यादातर ये मोस्टली लगते हैं जो हम लगाते हैं, मतलब जो भाई यूज़ करते हैं, और जो ज़्यादातर आप लगा सकते हैं आसपास यही मिलते हैं। वैसे तो बहुत नंबर हैं, अनगिनत नंबर हैं mosfet के। एन चैनल सब अपनी अपनी कंपनी बनाते हैं भाई, अपने अपने ब्रांड बनाते हैं, कोई भी चीज़ ले लो सब अपने अपने हिसाब बनाते हैं, लेकिन काम सबका एक ही होता है, ठीक है जी, स्विचिंग कराना। तो जो जो mosfet हमारे ख़राब हैं दोस्तों, इनकी डिसोल्डिंग हम साफ़ कर लेते हैं, मतलब सोल्डर यहाँ पे साफ़ कर लेते हैं और ये जल्दी से निकाल के अभी आपको दिखाते हैं जो जो mosfet ख़राब हैं।
तो इनके पेज खोल लेते हैं यहाँ पे। सोल्डर हमने इनका साफ़ कर लिया, जल्दी से निकाल देते हैं इनको। तो देखिए दोस्तों, जो जो mosfet हमारे ख़राब थे हमने निकाल लिए हैं। तीन mosfet उधर की तरफ लगे हुए थे, तीन mosfet इधर की तरफ। तीनों ही एन चैनल mosfet होते हैं। इसमें चार चैनल होते हैं टोटली। तो ये देखिए दोस्तों, हमने mosfet निकालने के बाद यहाँ पे साफ़ कर लिए हैं। दो साइड के mosfet ख़राब थे, दो दो साइड के बिल्कुल ठीक है। तो दोस्तों जब ये mosfet ख़राब होते हैं, एक चीज़ याद रखना, इनके गेट पे एक रेजिस्टेंस होती है और ये जो पूरा बोर्ड है, पूरा एसएमडी है, वो जो गेट पे जो रेजिस्टेंस होती है ना, वो 36 ओम की होती है, ठीक है। वहाँ पे आप 36 ओम से 50 ओम की भी लगा सकते हो, कोई बात नहीं है। 36 ओम की रेजिस्टेंस जो लगी होती है वो गेट पे जाती है और यहाँ पे ए, किसी में बयासी दो सौ दो लगी होती है, किसी में अस्सी दो सौ दो लगी होती है एक आईसी। वहाँ से सीधा वो आईसी से गेट के लिए हमारी ड्राइव आती है, ड्राइव जाती है हमारे mosfet पे, तब हमारा ये स्विचिंग कराता है। तो वो अगर हमारी रेजिस्टेंस जल जाए तब भी हमारी दोस्तों mosfet भाई फूका तो उसके चांसेस रहते हैं कि वो जल जाए। तो इधर की तरफ भी देख सकते हो, इधर भी लगी हुई है। अब मैं आपको पास से दिखाता हूँ कौन सी रेजिस्टेंस रहती है। ये देखिए पिन नंबर वन वन से जो रेजिस्टेंस आई है, पिन नंबर वन वन से, pin number one, pin number one, pin number one, ये रेजिस्टेंस लगी हुई, मतलब इन, इनसे ट्रैक होके गया है। तो इनकी जो वैल्यू रहेगी ना 36 ओम रहेगी। इसके बराबर में जो है वो अलग हैं, वो हमारी पैरेलल में लगी हुई है वोल्टेज के, उनकी वैल्यू थोड़ी अलग हो सकती है, किसी की सात सौ, आठ सौ, किसी की छः सौ, किसी की तीन सौ, किसी की साढ़े तीन सौ, किसी की चार सौ ओम, किसी में कोई किलो ओम में भी लगा देते हैं। तो अगर मैं उनकी वैल्यू की चेक करूं तो दोस्तों उनकी वैल्यू मैं आपको दिखाता हूं। देखिए चार सौ तिरसठ ओम आ रही है जो उनके बराबर में लगे होते हैं, लेकिन पिन नंबर वायर वन से नहीं रहती। तो पिन नंबर वन से अगर मैं आपको चेक कराऊं तो ये देखिए, अब वैल्यू देखना, ये देखिए छत्तीस पॉइंट टू ओम आ रही है। अगर पिन नंबर वन से मैं चेक करा रहा हूँ, ठीक है, जो पिन नंबर वन है mosfet का, उससे जो लगी हुई है, पहले ये तीनों रेजिस्टेंस चेक करनी है आपको। ये देखिए छत्तीस पॉइंट वन, छत्तीस पॉइंट टू, ये देखिए अगली ओर चेक करते हैं तीसरी, ये देखिए छत्तीस पॉइंट वन। तो इस चैनल की जो रेजिस्टेंस है गेट की सारी, वो तीनों रेजिस्टेंस बिल्कुल ओके है यहाँ, ठीक है। बेशक वे काली हो रही है, ये देखिए ये रेजिस्टेंस है, ये हमारी बिल्कुल ओके है, ये थोड़ी सी काली सी देखने में लग रही है लेकिन ये ओके है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे चेक कर ली, फिर इधर की रेजिस्टेंस भी आपको चेक करनी है जो पिन नंबर वन से लग रही है, याद रखना बीच वाली पिन तो जो हीट सिंक है उससे डायरेक्ट होती है, याद रखना, ठीक है। और तीसरी होती है दोस्तों वो जिसपे अपनी वोल्टेज आती है या जाती है, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। पिन नंबर वन पे ही गेट होता है, जैसे एक तरह ना गेट खोलो जब भी अंदर हम जाएंगे, तो वही वाला सीन है, जो गेट पे जो जाने वा, आने वाला आदमी होगा ना, वो मरना नहीं चाहिए, वरना गेट खुला रहा हो भिड़ा रहा उससे क्या मतलब, ठीक है ना। तो जो ये आदमी है यानी कि रेजिस्टेंस जो है वो ठीक होनी चाहिए। तो हमने कंफर्म कर लिया सारी रेजिस्टेंस ठीक है तीनों। तो अब हमें इसमें mosfet डालने से पहले एक चीज़ याद रखनी है, आपको गेट पे वोल्टेज चेक करनी है। गेट पे वोल्टेज कैसे चेक करनी है, मेरा मैं कहने मतलब यह है, अगर आपने इसी कंडीशन में भाई mosfet निकाला, आपने लग गया आपको फूक गया, आपने क्या करा mosfet डाला और आपने ऑन किया inverter, भट देसी बोल गया तुरंत ही, डेफिनेटली उड़ेगा।
ये भी नहीं कह सकता कि 100 परसेंट उड़े उड़े, निन्यानवे परसेंट चांसेस है कि उड़ेगा, क्योंकि MOSFET जब फूकता है तो इस वाले एसएमडी वाले में एक आईसी होती है, किसी में बयासी दो सौ दो होती है, किसी में अस्सी दो सौ दो होती है। तो ये एक आईसी होती है, वो फट जाती, मतलब फटती तो नहीं है, शॉर्ट हो जाती है आपस में। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, पहले हमने यहाँ पे प्लस और माइनस के सिर्फ वोल्टेज कनेक्ट करी है बारह वोल्ट, ठीक है, जहाँ जहाँ पे यानी कि पॉइंट है इसके बारह वोल्ट के। अब यहाँ पे एस डब्ल्यू और ग्राउंड लिखा हुआ है, देखिए, तो एस डब्ल्यू और ग्राउंड को यानी कि स्विच वाले वायर को हम कनेक्ट करते हैं, देखिए, यानी कि inverter को ऑन करते हैं। सिर्फ यहाँ से ये करना है। तो दोनों पिनों को मैं यहाँ पे टच करता हूँ, दोनों पिनों को शोल्डर से टच कर देता हूँ। अब इन, अब क्या है, inverter हमारा ऑन है। तो जो इस कंडीशन में है ना, हमारी जो ड्राइव है MOSFET पे, वो हमारी ड्राइव दोस्तों चार साढ़े चार वोल्ट आनी चाहिए छोटे वाली हीट सिंक की तरफ। ये जो छोटे वाली हीट सिंक है ना इधर, इसकी पिन नंबर वन पे यानी कि ड्रेन वाली जो वायर है बीच वाली, उसको छोड़ के पिन नंबर वन जो है बिल्कुल गेट वाली, पिन नंबर वन पे प्लस वाले पॉइंट से और इस वाले पिन नंबर वन पे जो वोल्टेज चेक करेंगे वो सात चार साढ़े चार वोल्टेज आनी चाहिए। ये देखिए, ये माइनस से चेक करूँ तो माइनस से चेक नहीं होगी, लेकिन प्लस से चेक करनी होगी। देखिए एक पिन माइनस पे लगा रखी है मैंने, तो माइनस से भी नहीं आनी चाहिए। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, अब ये पिन नंबर वन पे, ये देखिए पिन नंबर वन पे लगा रहा हूँ गेट गेट पे, तो माइनस से तो कोई नहीं आ रही, क्योंकि माइनस से ही तो इससे बन के जाती है, तो लेकिन बीच वाली पे एक पे आ भी रही है, एक पे माइनस भी आ रही है, ये आनी नहीं चाहिए थी। अब देखिए एक मैंने प्लस पे लगा लिया, तो एक प्रोब हमें मल्टीमीटर की प्लस पे लगा लेना, जहाँ पे ये, ये बड़े वाली हीट सिंक है। देखिए बड़े वाली हीट सिंक जो होती है, ये एक ही लंबे वाली, ये प्लस होती है, तो इसकी पिन नंबर वन वन से जो है ना, यहाँ पे वोल्टेज नहीं आनी चाहिए, ना माइनस से ना ही दोस्तों प्लस से। अगर प्लस से आए तो दोस्तों चार साढ़े चार सौ ऊपर ना आए। तो ये देखिए दस साढ़े दस आ रही है माइनस वाले पॉइंट से भी, ये देखिए माइनस वाले पॉइंट से पिन नंबर वन पे MOSFET के दस साढ़े दस वोल्टेज। तो ये जो है ना, ये सारी ड्राइव इसकी बिल्कुल गलत आ रही है, चार साढ़े चार वोल्टेज आती है पिन नंबर वन पे, माइनस से ले लो या प्लस से ले लो। वैसे माइनस से लगाने पे चार साढ़े चार आनी चाहिए, ठीक है। अगर प्लस से लगा रहे हैं तो इसमें दोस्तों बड़े वाली हीट सिंक की तरफ आती हैं। तो ये चीज़ें दोस्तों कंफर्म होनी चाहिए। तो ये चीज़ें गलत आ रही हैं तो इसका मतलब वो जो आईसी हमारी ख़राब हो चुकी है, तो उस आईसी को डालेंगे और इसमें पी पचपन MOSFET डालेंगे और हमारा inverter बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब ये करके आपको दिखा देते हैं, ठीक है दोस्तों, देखते रहना पूरी वीडियो।
तो ये inverter दोस्तों हमने फाइनली ओके कर दिया है। इसमें प्रॉब्लम क्या क्या थी मैंने आपको पहले वीडियो में दिखा दिया था थोड़ा सा आगे। एक तो इसके MOSFET जल चुके थे। MOSFET जलने के बाद दोस्तों यहाँ पे गेट पे ड्राइव गलत आ रही थी, जो कि यहाँ पे अस्सी दो सौ दो जो आईसी लगी होती है, मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। ये देखिए, अब आपको नंबर सही से दिखाई दे रहा होगा आईसी का, ये देखिए ये देखिए अस्सी दो सौ दो भी रहती है, तिरासी दो सौ दो, ये जो आईसी देख रहे हैं ये वाली आईसी है, ये तिरासी दो सौ दो। ये दोस्तों यहाँ पे जो छः चैनल के जो ये छः चैनल होता है ना, वैसे तो चार चैनल में होता है लेकिन तीन चैनल में से वो कर दिया जाता है। यहाँ पे इनकी तारों की जो ड्राइव वोल्टेज आती है ना वो इसी आईसी से आती है, और यहाँ पे जितनी वोल्टेज बैटरी से आ रही थी उतनी वहाँ पे जा रही थी। तो होता क्या था, उससे लगाते ही mosfet फट जाते। तो हमने देखा ड्राइव गलत आ रही है तो हमने आईसी चेंज करी, सब mosfet चेंज करे, जब हमारे चल पाया। और ड्राइव के लिए कितनी वोल्टेज आती है अभी दिखाता हूँ। देखिए मल्टीमीटर डीसी वोल्ट पे लगा हुआ है यहाँ, देखिए ये देखिए अभी मैं इसको डीसी पे लगा करके दिखाता हूँ। डीसी पे है तो एक प्रोब हमने बैटरी की माइनस पे रख लेनी है आपको इस तरह से। रखने के बाद आपको सेट को करना है ऑन। ये देखिए मैं यहाँ से ऑन करता हूँ, ऑन हो रहा है। आउटपुट देख लीजिए, पहले आउटपुट दिखा देता हूँ। अब देखिए यहाँ देखिए ये ये हम सीधा हाथ वाले में लगाए नहीं, ये देखिए 186 आ गई है। वोल्टेज यहाँ पे कम क्यों दिखा रहा है, क्योंकि ये स्क्वायर वेव में है, प्योर साइन वेव नहीं है। ये देखिए थोड़ा सा यहाँ वायर हिल गया है। ये देखिए बैटरी डाउन भी है, इस वजह से भी दिखा रहा है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ठीक है। अब मैं इसकी चार्जिंग वगैरह दिखाता हूँ आपको। ये देखिए पहले चार्जिंग पे mosfet फट गए थे इसमें, तो ये देखिए चलने लगी है चार्जिंग। चार्जिंग के एम्पेयर वो दिखाता हूँ, ये तीन साढ़े तीन एम्पेयर की चार्जिंग यहाँ पे आ रही है। बैटरी के हिसाब से एम्पेयर की चार्जिंग बिल्कुल करेक्ट आ रही है। अब ये देखिए दोस्तों, ये हम यहाँ मेन लाइन से डिस्कनेक्ट कर देते हैं। ये देखिए बंद कर दिया inverter मोड में। अब यहाँ पे ड्राइव दिखा देता हूँ। तो एक पिन हमने निगेटिव पे रख दी और एक पिन दोस्तों पिन नंबर वन पे। ये देखिए अब मैं वोल्टेज दिखाऊंगा आपको। ये देखिए, ये देखिए जिस समय पे दोस्तों inverter चल रहा हो पिन नंबर वन पे आपकी इतनी वोल्टेज आती है। ये देखिए, और जो ये दोस्तों इधर है प्लस वाले सब पे इतनी आएगी, ये देख सकते हो। ये देखिए बारह। लेकिन जिस समय पे दोस्तों इधर के ये चैनल है आउटपुट के, ये यहाँ पे जो मेन है आउटपुट वाले, ये यहाँ से जो ड्रेन से जो आउट हो रहे हैं, ये देखिए इनकी पिन नंबर वन पे दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए चार साढ़े चार यहाँ पे ड्राइव आनी चाहिए, चार साढ़े चार के आसपास। ये देखिए आ रही है। फिर इस वाले पे दिखा देता हूँ। देखिए बैटरी का लो इंडिकेशन दिखा दिया है इसने, तो यहाँ पे साढ़े चार साढ़े चार आती है। अब चार्जिंग के समय पे यहाँ पे चेंज हो जाती है। अब देखिए मैं चार्जिंग दी इसके अंदर, ठीक है, अब चार्जिंग आ जाएगी, चार्जिंग होनी शुरू हो जाएगी अब। तो अब देखिए पिन नंबर वन पे यहाँ पे ये देखिए तीन साढ़े तीन के आसपास बढ़ जाएगी। देखिए ये ड्राइव आनी चाहिए थी, ये ड्राइव पहले सही नहीं आ रही थी। ये देखिए तीन पॉइंट अस्सी, ये देखिए तो यहाँ पे अब ड्राइव बिल्कुल करेक्ट आ रही है। पहले ड्राइव एक ही आ रही थी, बराबर बारह ही आ रही थी चार्जिंग के समय पे भी और वैसे भी, क्योंकि जब गलत इस टाइम पे आती है ना तो mosfet लगाते उड़ जाता है। तो ये आईसी जो होती है ना तिरासी दो सौ दो, ये आईसी ख़राब होती होती है जब आपके किसी भी चैनल के mosfet हो जाए, तब आपको ये काम करना है।
इसमें दोस्तों ये जो बीच में तीनों कैपेसिटर थे ये भी चेंज करें, ये फुले पड़े थे। अब ये फूल क्यों जाते हैं? क्योंकि दोस्तों आउटपुट में ओवर वोल्टेज जाने की वजह से फूल जाते हैं। ओवर वोल्टेज सिर्फ एक झटके के लिए जाती है, उस समय पे फ्यूज़ उड़ने के चांसेस रहते हैं। लेकिन अगर बैटरी वीक रहती है तो दोस्तों फ्यूज़ हमारे नहीं उड़ते।
तो उस समय पे बस हमारे ये ब्लास्ट हो जाता है, मतलब फूल के फट जाते हैं बस। ये फटे हुए थे, ये बदलने बहुत ज़रूरी हैं। अगर ये आपने नहीं बदले तो होगा क्या, अगर आपकी बैटरी ज़्यादा डाउन होगी ना उस समय पे इसमें चार्जिंग आएगी तो ये चार्जिंग की फुल इंडिकेशन शो कर देगा, आपका ये चार्जिंग पे प्रॉब्लम करेगा। साथ ही साथ दोस्तों ये आउटपुट में हमिंग देगा। तो ये सब चीज़ें आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। ये, ये जो कैपेसिटर है ये चेंज, और यहाँ पे आईसी और ये MOSFET. Thank you.